आपका स्वागत है एक नए लेक्चर में VBT, valence bond theory. देखो VALENCE BOND theory, अगर आपने एमओटी का लेक्चर मेरा देखा है तो उसमें मैंने बताया था कि जो इलेक्ट्रॉन का हमने वेव नेचर वहाँ पे देखा था, और VBT क्या बोलते थे कि पार्टिकल नेचर का इलेक्ट्रॉन। तो class 12 में फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट चैप्टर है, उसमें डी ब्रोगली हाइपोथेसिस है, उसमें उन्होंने बोला था कि हर एक पार्टिकल वो वेव नेचर भी शो करता है। पहले तो यही माना जाता था कि सब लोग पार्टिकल नेचर शो करते हैं, लाइट भी पार्टिकल नेचर शो करती है, लेकिन जब उन्होंने हाइपोथेसिस दिया डी ब्रोगली साहब ने, तो उससे हमें पता चला कि वेव नेचर भी होती है। तो क्या हमारा वेव नेचर भी होता है? होता है, लेकिन उसके लिए हमारी स्पीड जो है वो बहुत तेज़ होनी चाहिए अगर हमें वेव नेचर को देखना है। अभी है लेकिन बहुत बहुत कम है, वन से भी कम है, समझ रहे हो, लेकिन है ज़रूर, उनकी बात तो सिद्ध है ना। तो VBT में इन्होंने यही बताया था पार्टिकल नेचर के बारे में। तो पार्टिकल नेचर के बारे में इन्होंने कैसे बताया, इन्होंने बोला, मैं आपको लिख के बताता हूँ और पूरा एक्सप्लेन करेंगे, बिल्कुल टेंशन मत लेना। तो VBT साहब क्या कहते थे, उन्होंने बोला कि जो कोवलेंट बॉन्ड बनता है वो बनता है ओवरलैपिंग से। किससे? ओवरलैपिंग से, मतलब एक के ऊपर एक आ जाते हैं इलेक्ट्रॉन्स। इलेक्ट्रॉन्स के लो या एटम के लो, एटम एक, जैसे एक ये मेरे पास एटम है, एज्यूम करना आप, ये एक एटम है और एक ये एटम है, इसके बीच में ये हमारे पास क्या आ गई, ओवरलैपिंग आ गई, ओवरलैपिंग। तो ओवरलैपिंग उन्होंने बोला कि दो हाफ फील्ड, ये जरूर याद रखना, हाफ फील्ड atomic orbitals में ही होगी। VBT साहब ने बोला कि जो कोवलेंट बॉन्ड्स फॉर्म होते हैं ओवरलैपिंग से, वो दो हाफ फील्ड atomic orbital से बनते हैं। अच्छा, अब हमने बोला कि कैसे बनेंगे, तो उन्होंने हमें बताया, उन्होंने बोला कि हाफ फील्ड atomic orbital आप ले लो। जैसे अपन ने हाइड्रोजन लिया, ठीक है, इसमें कितना होता है, वन एस वन होता है, एक और हाइड्रोजन लिया, उसमें भी one S one, one S one होता है। तो जब इन्होंने इंटरनली स्ट्रक्चर देखा तो इन्होंने बोला कि ये देखो क्या हो रही है, ओवरलैपिंग हो रही है, जिससे क्या बन रहा है, कोवलेंट बॉन्ड बन रहा है, कोवलेंट बॉन्ड बन रहा है। अच्छा, तो सब लोगों ने इनसे पूछा कि अच्छा ये ओवरलैपिंग हो रही है तो इस बॉन्ड की हमें आप स्ट्रेंथ बताओ। तो उन्होंने ये भी सिद्ध कर दिया कि जो बॉन्ड स्ट्रेंथ होगी किसी भी कोवलेंट बॉन्ड की, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग। मतलब जितनी ज़्यादा उसमें ओवरलैपिंग होगी, एक के ऊपर एक जितनी ज़्यादा वो आएंगे, मतलब जितनी ज़्यादा क्लोजनेस होगी, जितनी ज़्यादा कह लो घनिष्ठता, मतलब प्रेम, <laughs> समझ रहे हो ना, जितनी ज़्यादा ओवरलैपिंग होगी उतनी ज़्यादा बॉन्ड स्ट्रेंथ होगी। और साथ ही साथ अब भैया बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो क्या उसको इतनी आसानी से तोड़ा जा सकता है? नहीं तोड़ा जा सकता। तो stability is also directly proportional to overlapping. तो स्टेबिलिटी भी किसके प्रोपोर्शनल है, directly overlapping, overlapping extent of overlapping, ठीक है। तो उन सब लोगों ने बोला कि अच्छा ठीक है, ओवरलैपिंग हो रही है आपके अनुसार, VBT सर के अनुसार। तो उनसे पूछा गया कि आप हमें ओवरलैपिंग बताइए। तो उन्होंने बोला कि ओवरलैपिंग के भी बहुत सारे टाइप होते हैं। तो सब उन पे हंसे, उन्होंने बोला क्यों, वो खा उन्होंने ओवरलैपिंग के टाइप नहीं हो सकते क्या? तो उन्होंने सिद्ध भी किया, ऐसी बात नहीं। उन्होंने बोला आप एच सी एल लो, ठीक है, एच सी एल हमने ले लिया। तो हाइड्रोजन में पता है कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सबको पता है वन एस वन। हम्म, अब हम, अगर हम क्लोरीन की बात करें तो क्लोरीन में सेवनटीन होते हैं। अरे बोलना यार, तो अगर हम इसको लिखेंगे तो one S two, two S two, two P six, ये कितने हो गए? दस हो गए। हाँ, फिर थ्री एस टू और three P, three P, three P five, तो आउटर मोस्ट शेल में कितने हैं? सेवन। अरे बोल हाँ या ना, बोलेगा ना हाँ। तो अगर मैं देखूँ एस में कितने आ गए? दो, बहुत नज़ाकत से। अब सुन, पी में कितने होते हैं? तीन होते हैं, और मतलब हाफ फील्ड में तीन इलेक्ट्रॉन्स और फुल फील्ड में सिक्स, तो वन टू थ्री फोर और एक फाइव, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि यहाँ पे ओवरलैपिंग हो रही है, बस उसको देखना पड़ेगा। उन्होंने बोला कि वन एस और थ्री पी ओवरलैपिंग है यहाँ पे। कौन सी ओवरलैपिंग है? One S three P overlapping. फिर इन्होंने ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर दिए, क्लोरीन का स्ट्रक्चर दिया, C L two, C L C L में कैसी ओवरलैपिंग होती है। तो बस इतना याद रखना, आउटर मोस्ट शेल के जो आउटर मोस्ट शेल, ये इन्होंने कहा आउटर मोस्ट शेल के जो हाफ फील्ड होगा, दो हाफ फील्ड atomic orbital जब जो मिलेंगे, कोवलेंट बॉन्ड बनाएंगे, तो उनके बीच में क्या होगी? ओवरलैपिंग। VBT साहब ने ये कहा था, सिंपल, बहुत सिंपल, उन्होंने यही कहा, ठीक है। तो उन्होंने बहुत सारे एग्जाम्पल भी दिए कि किस तरीके से ओवरलैपिंग हो रही है। अब जैसे उन्होंने एच बी आर लिया था, मैं H B R, H B R तो वैसे सिंपल होगा, एच बी आर भी सिंपल होगा। फिर उन्होंने, फिर उनसे ये पूछा, फिर उनसे ये उन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए, तो उन्होंने बताया कुछ ऐसे फैक्टर्स भी होते हैं, ऐसे कुछ फैक्टर्स भी होते हैं जो अफेक्ट करते हैं हमारी एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग को। अब यहाँ से क्वेश्चन आएगा, मतलब आते हैं क्वेश्चन यहाँ से, वो यही बोलते हैं कि अगर हम आप हमें बॉन्ड स्ट्रेंथ का ऑर्डर बताओ, आप हमें ऑर्डर बताओ कि ये रिएक्शन होगी या नहीं होगी। तो मेरी बात याद रखना, जो बॉन्ड स्ट्रेंथ होती है, डायरेक्ट याद रखना, डायरेक्ट कोई दिक्कत नहीं है। बॉन्ड स्ट्रेंथ, बॉन्ड स्ट्रेंथ कह लो या क्लोजनेस कह लो, bond strength is the inversely proportional to, is inversely proportional to number of shell. अब ये नंबर ऑफ शेल क्या चीज़ है? जितने ज़्यादा शेल होंगे, जैसे मान लो आपने अगर इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर जब अपन लोग टेंथ में पढ़ते थे, जैसे हम इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर बनाते थे ना कि अंदर तो न्यूक्लियस है, फिर उसके बाद यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन, फिर एस के एल एम एन, ऐसे हम लोग नहीं बनाते थे, आप लोगों ने भी बनाए होंगे, आप भूल गए थोड़ा सा। तो टू, फिर उसके बाद सिक्स आते थे, one two three four five six, फिर उसके बाद एट आते थे। तो उन्होंने ये बोला कि जो ओवरलैपिंग होगी या फिर ओवरलैपिंग कह लो या बॉन्ड स्ट्रेंथ कह लो, वो सबसे ज़्यादा अच्छी और अच्छी कह लो या फिर ताकतवर, जो भी कहो, बॉन्ड स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा ताकतवर कहाँ पे होगी? वन वन ओवरलैपिंग, मतलब किसी भी जैसे वन एस वन एस हुआ, one P one P one P हुआ, हाँ टू पी टू पी हुआ, थ्री पी थ्री पी हुआ, एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग वहाँ ज़्यादा होगी। जैसे मैं ये लिख लेना one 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 two one three तो होगा नहीं ऑब्वियसली, फिर टू टू और टू थ्री। अब ये वन वन टू टू मैंने क्या लिखा उसको अपन एक्सप्लेन करते हैं। एक एग्जांपल ले लेते हैं, H F H C L H B R. इसमें अगर मैं बात करूं बॉन्ड स्ट्रेंथ की, मैं किसमें, इसमें किसकी बात कर रहा हूँ, बॉन्ड स्ट्रेंथ की। बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या है, मैंने बताया इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, नंबर ऑफ सेल के, नंबर ऑफ शेल के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो देख भाई हाइड्रोजन में तो वन ऐसी होगा, अरे बोलना यार वन ऐसी होगा ना, हाँ। फ्लोरीन में क्या होगा, टू पी, फ्लोरीन में क्या होगा, टू पी, ठीक है, वन एस और टू पी। अब इसमें हाइड्रोजन में क्या है, वन एस ही है, लेकिन इसमें क्लोरीन में क्या है, थ्री पी, क्योंकि last electron three P five जा रहा है ना, और फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन ये किस में जाएगा, फोर पी फाइव में, तो वन एस फोर पी। तो मैंने बताया extent of overlapping is directly proportional to, याद करो यार, extent of overlapping directly proportional bond strength, और bond strength is inversely proportional to number of shell. अब यहाँ नंबर ऑफ शेल क्या हो रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, जैसे जैसे आप नीचे जाओगे किसी भी ग्रुप में वह नंबर ऑफ शेल्स बढ़ते हैं, नहीं बढ़ते क्या, बोलो हाँ या ना। तो नंबर ऑफ शेल बढ़ते जाएंगे तो बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, कम। तो बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, कम। अरे चमका कि नहीं चमका। जैसे एक मैं असर्शन रीजन क्वेश्चन उठाता हूँ, असर्शन रीजन जो, असर्शन रीजन जो एम्स में क्वेश्चन आया था वो ये था, उसने असर्शन हमको लिख के दिया, तो उसने पता ही क्वेश्चन दिया था। अब वहाँ पे क्या आधे लोग तो सोच रहे थे कि अच्छा कोवलेंट बॉन्ड बनेगा भी या नहीं बनेगा, तो मैंने कुछ नहीं बोला था। कोवलेंट बॉन्ड क्या है, हाफ फिल्ड atomic orbitals मिलने चाहिए, दो वो भी। तो उन्होंने बोला कि असर्शन उन्होंने दिया कि एच आई जो है वो एच बी ज़्यादा एसिडिक होता है एच, एच बी आर से। तो ठीक है, हमने ये बात तो मान ली, क्योंकि हाइड्रोजन में से सबसे ज़्यादा कौन, सबसे जल्दी कौन दे देगा, एच आई दे देगा। क्यों दे देगा एच आई, क्योंकि आयोडीन का साइज़ कितना बड़ा है, तो क्या उसका न्यूक्लियस हाइड्रोजन को उतनी ताकत से खींच पाएगा, नहीं खींच पाएगा, तो हाइड्रोजन जल्दी निकल जाएगा आयोडीन के केस में। अरे भैया साइज़ के बेसिस में अगर करोगे तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये साइज़ है, सबसे ज़्यादा छोटा साइज़ फ्लोरीन का, फिर क्लोरीन, फिर ब्रोमीन, फिर आयोडीन। तो आयोडीन का सबसे बड़ा साइज़ है। अरे नहीं समझा यार तुम, आयोडीन का साइज़ बहुत बड़ा है तो उसका न्यूक्लियस हाइड्रोजन को इतनी, इतनी ताकत से अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, तो हाइड्रोजन निकल जाएगा, इसलिए उसकी एसिडिक नेचर ज़्यादा है किससे, एच बी आर से। फिर उन्होंने रीज़न दिया, तो देखो असर्शन रीजन जब भी करो तो जैसे पहले असर्शन पढ़ो फिर उसके बाद बिकॉज लगा दो। तो क्या था, H I is more acidic, I am sorry, H I is more acidic than H B R because size of iodine is greater than B R two. तो यस इट इज़ करेक्ट। तो आंसर क्या चला जाएगा, ए।
अब एक और उसने जैसे, अ, जो फैक्टर अफेक्ट कर रहा था, एक तो हमारा क्या था, bond strength is inversely proportional to number of shell. दूसरा जो थी उनकी दिक्कत वो थी नेचर पे। नेचर एनवायरनमेंट नहीं बेगधों, नेचर मतलब कि टाइप ऑफ ऑर्बिटल्स। ये क्या बोल दिया इसने, मैं समझा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं। टाइप ऑफ ऑर्बिटल्स, उन्होंने बोला जब सेल नंबर सेम होगा तब थोड़ी सी नेचर पे डिपेंड करेगा। कैसे? उन्होंने बोला, उन्होंने बोला कि डायरेक्शनल ऑर्बिटल, डायरेक्शनल ऑर्बिटल्स और नॉन डायरेक्शनल ऑर्बिटल्स। अच्छा, एस का अगर आपने स्ट्रक्चर पढ़ा हो, एस का स्ट्रक्चर कैसा होता है, स्फीयर होता है, नॉन डायरेक्शनल ऑर्बिटल्स है ना। एस का अगर आपने स्ट्रक्चर पढ़ा हो, जैसे नॉन डायरेक्शनल की मैं बात करूं तो एस ऑर्बिटल जो है, एस ऑर्बिटल जो है, इसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है। ये बहुत माइक्रो, मीन माइक्रो तो बहुत कम हो गया, नैनो लेवल पे हमें जाना पड़ेगा स्ट्रक्चर देखने के लिए। एक एटम, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन के भी अंदर क्वार्ट्स होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो आप पढ़ोगे। तो एस ऑर्बिटल में क्या है, ये एस, एस ऑर्बिटल में एस ऑर्बिटल कैसा होता है, स्फेरिकल शेप का होता है। और जबकि जो डायरेक्शनल ऑर्बिटल्स होते हैं जिसमें डायरेक्शन होती है एक, वो पी और डी ऑर्बिटल्स होते हैं हमारे, तो पी तो ऐसा होता है और डी कुछ इस नज़ाकत भरी तरीके से होता है, डी ऑर्बिटल्स हमारा, डी ऑर्बिटल हमारा। तो उन्होंने बोला कि जो एक्सटेंट होगी ओवरलैपिंग की वो डायरेक्शनल और in directional orbital is greater than non directional orbital. ये लिख लो, घोर लो, जो भी आप करना चाहो कर लो, कि जो एक्सटेंट होगी, एक्सटेंट किसकी, ओवरलैपिंग की, जो एक्सटेंट होगी ओवरलैपिंग की किस, वो डायरेक्शनल में, डायरेक्शनल में, in directional orbitals is greater than, greater than non directional. अरे तुम समझे ही नहीं यार, नॉन डायरेक्शनल में क्या है, तुम कहीं से भी एक्सेस से ले आओ, एक्स वाई जेड एक्सेस से ले आओ, उतना ही जाएगा, उतना ही जाएगा। परंतु डायरेक्शनल ऑर्बिटल में क्या है, अगर आप एक्स से लेके आओगे तो एक्स एक्स ओवरलैपिंग होगी, वाई से लेके आओगे वाई वाई। अब उसमें भी अभी बहुत मज़ा आएगा, अगर आप फील लेके पढ़ना चाहते हो ना तो इसके बाद तक ज़रूर देखना, तो मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे एस एस ओवरलैपिंग होती है, S P overlapping, P P overlapping, उसमें और मज़ा आएगा। हाँ जी, तो अभी तक जो हमने पढ़ा था वो हमने क्या पढ़ा कि भैया दो atomic orbitals मिल-, मिलते थे, हाफ फिल्ड atomic orbitals, धीरे धीरे उनमें पास क्लोजनेस आती थी, तो जिससे क्या हो जाता था, उनके बीच में ओवरलैपिंग हो जाती थी, और ओवरलैपिंग होती थी जिससे को-, हमारा कौन सा बॉन्ड बनता था, कोवलेंट बॉन्ड बन जाता था। तब हमने फिर पूछा कि भैया टाइप्स ऑफ ओवरलैपिंग बताओ। अब अगर आप बोलो कि सिग्मा भी बनेगा, पाई भी बनेगा बॉन्ड्स, तो टाइप ऑफ ओवरलैपिंग बताओ हमें। तो इन्होंने बताया कि coaxial overlapping and collateral overlapping. तो कोएक्सियल ओवरलैपिंग क्या होती है, बहुत देखो समझते जाना मैं क्या बोल रहा हूँ। कोएक्सियल ओवरलैपिंग, इसमें आपको एक टर्म याद रखनी है, इसको बोलते हैं इंटर न्यूक्लियर, मतलब दो न्यूक्लियस को जोड़ने वाली एक्सिस, इंटरन्यूक्लियर एक्सिस। लाइन और एक्सिस, लाइन कह लो या एक्सिस कह लो, जो कनेक्ट करता है दो न्यूक्लियस को, ठीक है। बस इतना याद रखना, फिर मैं आगे आपको लेके चलता हूँ, ठीक। कोएक्सियल में क्या होता है, थारे पास एक्स मतलब एस ऑर्बिटल है, क्योंकि मैंने बताया था कि कोएक्सियल ओवरलैपिंग में सिग्मा बॉन्ड बनेगा, नहीं बताया तो अभी सुन लो। कोएक्सियल, कोएक्सियल जब भी, जब भी कोई भी, कोई भी कहीं पे भी आपको दिखे कि एस, एस ऑर्बिटल है, क्योंकि ये एस और पी में ही देखने को मिलते हैं ज़्यादातर। कोएक्सियल में क्या होगा, सिग्मा बॉन्ड बनेगा। कौन सा बॉन्ड बनेगा, सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। ये एक, ये एक्स ही होता है, ये वाई होती है, हाँ, ये और ये एक्स होता है, ठीक है, ये वाई ये एक्स। तो हमें अगर कोवलेंट बॉन्ड बनाना है, दो atomic orbital जो कि हाफ फील्ड है मिलेंगे, बहुत नज़ाकत भरी तरीके से मिलेंगे और ओवरलैपिंग होगी। ओवरलैपिंग से कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर बना लेंगे, कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर बना लेंगे, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं छोटे, ये क्या बना हमारा, ओवरलैपिंग। ये क्या है, ओवरलैपिंग। अरे बोलना यार, हाँ या ना, ओवरलैपिंग। अब अगर मैं इसकी इंटरन्यूक्लियर एक्सिस देखूं, दो न्यूक्लियस को जोड़ने वाली लाइन को हम क्या बोलते थे, इंटरन्यूक्लियर एक्सिस। यहाँ पे आपको कौन सी दिख रही, एक्स, एक्स दो न्यूक्लियस को जोड़ रही है। अब सुन, ये तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया, अब आते हैं मेन खेल पे। फर्स्ट, जब एस और एस की ओवरलैपिंग होगी, सेम है बिल्कुल, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, एस और एस ओवरलैपिंग। तने पता है मैंने सबसे पहले एग्जाम्पल दिया था हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन कैसा होता है, वन एस वन होता है। इसके दो एटॉमिक, दो हाफ फिल atomic orbital ले लो, ले लो भैया, ये दो हाफ फिल atomic orbital लिए, ये मिलेंगे नज़ाकत भरे तरीके से, इससे में क्या होगी, ओवरलैपिंग होगी, और साथ ही साथ ये लोग क्या बना देंगे, थोड़ा सा गलत हो गया मेरे ख्याल से जल्दी जल्दी में, ये हमारा एक्स इंटरन्यूक्लियर एक्सिस और ये वाई, हम्म, ये वाई सिंपल है ना, हाँ। तो यहाँ पे ये क्या बना लेंगे, सिग्मा बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड। ये हमारा क्या है, एस एस ओवरलैपिंग। अब ये तो सिंपल है, अभी देखते जाओ गुरु। एस पी ओवरलैपिंग मतलब अब एक एस ऑर्बिटल मिलेगा और एक पी हाफ फील्ड ऑर्बिटल मिलेगा, दो भैया दोनों हाफ फील्ड होने चाहिए ना, तो जब ये मिलेंगे तो इनमें ओवरलैपिंग होगी। अब इंटरन्यूक्लियर एक्सिस का काम शुरू होगा। अब अभी तक तो कुछ नहीं, मैंने बता दिया इंटरन्यूक्लियर एक्सिस का क्या है कि जो दो न्यूक्लियस को जोड़े उसको हम इंटरन्यूक्लियर एक्सिस बोलते हैं। अब यहाँ पे हम लोग लगाएंगे, जैसे मैंने बोला एच एफ ले लो, एक तो एस हो गया एक पी हो गया। अरे इतना तो समझ में आना चाहिए यार। हाइड्रोजन में कितना होता है, वन एस वन, अरे बोल हाँ या ना, ठीक है, वन एस वन मतलब एस ऑर्बिटल है, एस ही ऑर्बिटल है, तो एक्स और वाई, इतना तो क्लियर होना चाहिए।
इतना क्लियर है। उसके बाद ये किससे जुड़ रहा है, किससे जुड़ दिया है बिड़ू, पी से, पी से जोड़ दिया है, ठीक है। पी का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। उसने मुझे लिख के दे दिया, उसने मुझे लिख के दे दिया कि जो इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है, समझते जाओ बेटा, यहाँ से मेन काम शुरू होता है। जो इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है वो एक्स पे है, मतलब कि अब अगर ये जो बॉन्ड बनेंगे, जो ये मतलब ये जब इनकी ओवरलैपिंग होगी तो एक्स एक्सिस पे होनी चाहिए। कौन से एक्सिस पे होनी चाहिए? एक्स एक्सिस पे, क्योंकि इंटरन्यूक्लियर एक्सिस उसने क्या दी है, एक्स दी है। तो मेरी बात सुनना बहुत ध्यान से, ये पी ऑर्बिटल है, यहाँ रखा हुआ है, और ये हमारा एक्स ऑर्बिटल है। एक्स ऑर्बिटल तो थ्री डी है, पी ऑर्बिटल हमारा ऐसे एक्स वाई प्लेन में रखा हुआ है। अब ये मैं बता नहीं सकता, जेड एक्सिस में भी होता है, पी ऑब्वियसली पी भी होता है, लेकिन हमें इंटरन्यूक्लियर एक्सिस क्या दी है, एक्स। तो ये बहुत प्यार से जाएगा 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 और ये नोडल प्लेन से निकल जाएगा। अब ये क्या बवाल मैंने बोला, समझो, समझ लेते हैं, समझना में क्या दिक्कत है यार। क्या हुआ, हमने एक्स एक्सिस रखी थी तो एक्स एक्सिस में यहाँ तो कोई बॉन्ड बनेगा नहीं, तो ये एस वाला ऑर्बिटल एक्स एक्सिस से सीधा उसके नोडल प्लेन से निकल जाएगा। मतलब कि कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर बनेगा और इस समय, इस समय कोई भी बॉन्ड नहीं बनेगा। ये याद रखने वाली चीज़ है कि जब जब कोई भी, कोई भी नोडल प्लेन, जब जब कोई भी ऑर्बिटल उसके नोडल प्लेन से जाएगा तब तब बॉन्ड नहीं बनेगा। तब तब क्या नहीं बनेगा, बॉन्ड नहीं बनेगा। अरे बोल हाँ या ना, तब तक बॉन्ड नहीं बनेगा। एक और सुन, एक और सुन, अभी सुनते जा, सुनते जा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। इंटरन्यूक्लियर एक्सिस एक्स थी, अब मैंने क्या किया, ये हमारा एस ऑर्बिटल है वाई एक्स, अब मैंने इसको जो हमारा पी ऑर्बिटल है उसको एक्स एक्सिस में रख दिया। कौन सी एक्सिस में रख दिया, एक्स एक्सिस में। अभी मैंने वाई एक्सिस में रखा था ऊपर तो नोडल प्लेन से निकल गया, अब मैंने एक्स एक्सिस में रखा। फिर भैया इनने कोवेलेंट बॉन्ड बनाने की सोची, पास आए, बहुत नज, मतलब नज़दीकियाँ, नज़दीकी, नज़दीक आए, तो इन्होंने क्या किया, ये देख बहुत नज़ाकत भरे तरीके से इन्होंने कौन सा बॉन्ड बना लिया छोटे, ये यहाँ पे हमारा क्या बन जाएगा, सिग्मा बॉन्ड। अरे बोलना यार, सिग्मा बॉन्ड। जब जब सुन लो, जब जब कोएक्सियल या फिर हेड ऑन ओवरलैपिंग होगी तब तब सिग्मा बॉन्ड बनेगा, और जब जब कोलेटरल या फिर साइड वाइज, मतलब ऐसे मिलना है साइड वाइज, साइड वाइज, अभी हम पढ़ेंगे साइड वाइज, टेंशन नहीं लेना, साइड वाइज ओवरलैपिंग होगी तब तब पाई बॉन्ड बनेगा, ठीक है। कोलेटरल, कोएक्सियल, कोएक्सियल या फिर हेड ऑन ओवरलैपिंग हुई तो सिग्मा बॉन्ड, सिग्मा बनेगा, ठीक है। और जब जब कोलेटरल साइड वाइज, अभी हम आगे देखेंगे, तब तब पाई बॉन्ड बनेगा। तो याद रखना, अगर इंटरन्यूक्लियर एक्सिस एक्स है, एक्स है और हमारा पी ऑर्बिटल वाई में खड़ा हुआ है तो नोडल प्लेन से निकल जाएगा, नोडल प्लेन से अगर निकलेगा तो बॉन्ड नहीं बनेगा। यहाँ सिग्मा बॉन्ड बना क्योंकि इंटरन्यूक्लियर एक्सिस क्या थी, एक्स थी।
और एक्स में हमारा वो पी ऑर्बिटल रखा था। अब भैया एस के लिए तो आप कहीं पे भी रख लो यार। अरे बोल हाँ या ना, नहीं चमका, थोड़ा बहुत तो चमका होगा यार, नहीं चमका एक और एग्जाम्पल, क्योंकि एग्जाम्पल से क्लियर होगा कॉन्सेप्ट। पी पी ओवरलैपिंग, हमने एस एस देख ली, एस पी देख लिया, पी पी तने और दिखा दूँ तो थोड़ा क्लियर हो जाए वे। मैंने बोला एफ टू ले ले तू, एफ टू बोले तो फ्लोरीन, हाँ सिंपल है, सिंपल है, सिंपल, अच्छा है, सिंपल है, ठीक है, चलो देखते हैं। मैंने बोला इंटरन्यूक्लियर एक्सिस एक्स ही है अपनी, तो फ्लोरीन का अगर आप स्ट्रक्चर बनाओगे टू पी फाइव, भैया टू पी फाइव है ना, पी में ही जाएगा, और किसी को शक तो नहीं है ना पी में नहीं जाएगा। तो ये हमारी एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, और मैंने पी ऑर्बिटल्स भी कैसे लिए हैं, एक्स एक्सिस पे, दोनों दोनों कैसे लिए हैं, एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे लिए हैं। तो <clears throat> ये हमारी क्या हो गई, ओवरलैपिंग, और ओवरलैपिंग हुई तो यहाँ पे क्या बना, कौन सा बॉन्ड बना बड़े भाई, सिग्मा बॉन्ड बना। कौन सा बॉन्ड बना, सिग्मा बॉन्ड बना पी पी ओवरलैपिंग में, क्योंकि हमारी दोनों की एक्सिस कैसी थी, सेम एक्स एक्सिस थी। अब यहीं पे अगर मैं चेंज कर दूँ, मैं क्या चेंज करूँगा, मैं यहीं पे अगर चेंज कर दूँ, मैंने क्या किया, एक पी ऑर्बिटल को मैंने वाई में ले लिया और एक पी ऑर्बिटल को मैंने एक्स में ले लिया। तो मेरी बात समझो, एक पी ऑर्बिटल को मैंने किस में लिया, वाई में लिया, एक पी ऑर्बिटल को मैंने एक्स में लिया। तो मैंने एक पहले भी आपको चीज़ बताई थी, क्या होगा, नोडल प्लेन से निकल जाएंगे। कैसे भाई साहब नोडल प्लेन से हम समझे नहीं, अरे देखो तो तनिक जरा, काहे टेंशन लेते हो, ये तो हमारा ऐसा था। अरे बोलना यार था कि नहीं था, आप लोग मेरे को समझोगे तो मज़ा आएगा। अब ये बेचारा मतलब ये इसके ऊपर से जाना चाहता होगा, जाने का कुछ रास्ता ही नहीं बना, तो बस यहाँ पे क्या हुआ, नो बॉन्ड फॉर्म, कोई बॉन्ड ही नहीं बन पाएगा। जब जब एक्सिस सेम होंगी तब तब बॉन्ड बनेगा। यहाँ एक्सिस आपको सेम दिख रही है क्या, अरे बोल हाँ या ना, नहीं दिख रही, तो फिर नो बॉन्ड, तो ये कहाँ से निकल जाएगा, नोडल प्लेन से निकल जाएगा। नोडल कहाँ से निकल जाएगा, नोडल प्लेन से निकल जाएगा। अब इतना सब तो मैंने करा दिया, लेकिन एक और सुन लो, क्वेश्चन आ जाए तो डायग्राम मत बनाने लगना कि एक्स एक्स, अच्छा हाँ सर ने बताया, वो भाई साहब ने बताया था कि वाई में है एक एक्स में है तो ओवरलैपिंग हो रही थी। रटो मत, सिंपल करो। सिंपल क्या करना है, जब जब एस ऑर्बिटल, जब जब एस ऑर्बिटल मिलेंगे वो हमेशा क्या बनाएंगे, सिग्मा बॉन्ड। एस ऑर्बिटल अगर मिल गए तने तो तेरे पास एग्जाम्पल आ गया एच टू, अब वो तो सिंपल लेगा यार, और हीलियम आ गया, अब हीलियम सोच के अरे यार हीलियम कुछ नहीं, एस एस ऑर्बिटल मिलेंगे सिग्मा बॉन्ड बनेगा। अच्छा और एक और सुन, जब दो एस ऑर्बिटल, जब दो एस ऑर्बिटल फ्रॉम किसी भी axis, any axis, from any axis can form सिग्मा बॉन्ड। बोले तो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ कि एस ऑर्बिटल को आप कोई सी भी एक्सिस से ले आओ, एक्स वाई जेड, वो हमेशा कौन सा बॉन्ड बनाएंगे, सिग्मा बॉन्ड बनाएंगे। एक और चीज़ लिख ले, ये तीन पॉइंट याद होने चाहिए उंगलियों में, उंगलियों में मतलब लिख के जाना है, अरे फिंगर टिप्स में होना चाहिए छोटे। For sigma bond formation, for sigma bond formation in, for sigma bond formation in P orbital, मतलब कि अब एस पी हमारे पास ओवरलैपिंग कुछ इस तरीके की होगी, S P overlapping given axis, जो हमें एक्सिस दी होगी, और साथ ही साथ जो गिवन पी ऑर्बिटल है वो सेम होने चाहिए, बस। तो मैंने तीन चीज़ें बताई कि अगर एस ऑर्बिटल आप कहीं एस ऑर्बिटल को अगर आप जोड़ोगे हमेशा सिग्मा बॉन्ड बनेगा, और दो एस ऑर्बिटल अगर मिलेंगे किसी भी एक्सिस पे तो हमेशा सिग्मा बॉन्ड बनाएंगे। और अगर मान लो कि हमें सिग्मा बॉन्ड फॉर्म करना है एस और पी ऑर्बिटल से, तो गिवन एक्सिस जो है हमारे पास, जो गिवन एक्सिस है वो किसके, मतलब जो गिवन एक्सिस है और गिवन पी ऑर्बिटल है वो सेम एक्सिस में होने चाहिए। अरे अभी एग्जांपल दिखाया था ना, देखो दोनों सेम एक्सिस में थे कि नहीं थे, जिससे हमारा क्या सिग्मा बॉन्ड बना था कि नहीं बना था पी पी ओवरलैपिंग में। ये तो हमारा पूरा कोएक्सियल था। अब हम करेंगे कोलेटरल ओवरलैपिंग, उसके बाद मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा जो आए हुए हैं। हाँ भाई, तो कोलेटरल ओवरलैपिंग में हमें सिर्फ दो ही पढ़ने हैं, एक तो है P pi P pi overlapping, एक है P pi D pi overlapping. मतलब एक, एक में क्या होगा पी पी ऑर्बिटल मिलेंगे और एक में क्या होगा पी और डी ऑर्बिटल मिलेंगे। तो कुछ नहीं, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना। मैंने बताया था जो कोलेटरल ओवरलैपिंग होती है वो कैसी होती है, अरे भैया बताया तो था, collateral overlapping side wise overlapping होती है। मतलब कि ये दो पी ऑर्बिटल थे, क्या ये सेम एक्सिस में तने दिख रहे हैं? हैं भैया, वाई एक्सिस है, इसमें भी वाई एक्सिस है, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ, पाई बॉन्ड फॉर्मेशन हुआ, ये दो पी पी ऑर्बिटल ऐसे जुड़ गए और नीचे से भी ऐसे जुड़ गए, तो ये क्या पाई बॉन्ड फॉर्मेशन हुआ। पी पाई डी पाई की अगर हम बात करें तो से अब भैया इसमें तो एक्सिस की कोई बात ही नहीं होनी चाहिए, ये प्यार से नज़ाकत भरी तरीके से कोवेलेंट बॉन्ड बना लेंगे, कोवेलेंट बॉन्ड बनाएंगे पाई बॉन्ड, ठीक है। अब जैसे क्वेश्चन जो हमसे पूछता है ना, NEET हो या फिर कोई भी हो, वो हमसे जो क्वेश्चन पूछेगा वो सिंपल सा है, मैं लिखता हूँ फिर बताता हूँ। सुन मेरे भाई, मैंने बताया था कि जो एस ऑर्बिटल्स होंगे उन्हें आप कोई भी एक्सिस से ले आओ, एक्स वाई जेड, वो हमेशा क्या बनाएंगे, सिग्मा बॉन्ड। तो वो अगर एक का एग्जांपल मैं लेके दिखाता हूँ, जैसे हमें दिए इंटरन्यूक्लियर एक्सिस एक्स और हमें ऑर्बिटल्स दिए हुए हैं एस प्लस एस, तो क्या बॉन्ड बनेगा? हाँ, कौन सा बॉन्ड बनेगा? Sigma bond. एस ऑर्बिटल को कहीं से भी ले आओ, वो क्या बनाएगा? Sigma bond. अब जो कॉन्सेप्ट आएगा वो पी और थोड़ा सा डी से आएगा। तो देखो मेरे भाई, मेरे पास इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है एक्स, ठीक है, और मैं, मैंने पी जो ऑर्बिटल है वो पी एक्स एक्सिस पे है और एक और जो पी ऑर्बिटल है वो भी एक्स एक्सिस पे, तो क्या बॉन्ड बनेगा? बोला आया ना, तो बनेगा सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। फिर मैंने क्या बोला कि तारे पास एक्स है इंटरन्यूक्लियर एक्सिस, और एक हमारे पास एस ऑर्बिटल है, उसको हमने जोड़ा है पी जो जेड एक्सिस पे। अब इस, हाँ, तो हमें एक्स एक्सिस दी थी इंटरन्यूक्लियर एक्सिस, और ये हमारी मान लो एक्स है, ये एक्स ऑर्बिटल है, ये एस वाली, एस वाली ऑर्बिटल है एक्स एक्सिस में इंटरन्यूक्लियर एक्सिस, और फिर उसके बाद पी जेड एक्सिस में दिया हुआ है। देख भाई, पी का ये एक्स ऑर्बिटल होगा एग्जाम्पल है ना, और पी का ये वाला वाई होगा, इतना तो समझना, ये एक्स ये वाई, ये एक्स ये वाई, ये वाला क्या हो जाएगा जेड। तो ये जेड है और ये एक्स एक्सिस में है, तो क्या बॉन्ड बनेगा? नहीं बनेगा, क्योंकि इंटरन्यूक्लियर एक्सिस नहीं है सेम। तो यहाँ पे क्या बॉन्ड बनेगा? क्या सिग्मा बनेगा? क्या पाई बनेगा? नहीं बनेगा, कोई सा बॉन्ड नहीं बनेगा, ये नोडल प्लेन से निकल जाएगा। कहाँ से निकल जाएगा? नोडल प्लेन से, नोडल प्लेन से। नहीं चमका क्या? एक और चमकाएंगे अपन, देखते जा तू, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, चमकना ज़रूरी है ना, क्योंकि अब मैंने बोला इंटरन्यूक्लियर एक्सिस आप ले लो वाई, ठीक है, इंटरन्यूक्लियर एक्सिस लो वाई, और अपन ने क्या किया, पी एक्स और पी वाई को जोड़ दिया, ठीक है, पी एक्स और पी वाई को जोड़ दिया। इंटरन्यूक्लियर एक्सिस कैसी है, वाई, और एक पी मेरे पास कैसा है, ऐसा एक्स में, और एक पी मेरे पास कैसा है, ऐसा वाई में, एक पी ऐसा है एक्स में, एक पी कैसा है वाई में। तो ये देखो, ये सीधा निकल जाएगा, कोवलेंट बॉन्ड बन पाएगा नहीं बन पाएगा, नोडल प्लेन से निकल जाएगा, तो कोई बॉन्ड नहीं बनेगा, नोडल प्लेन से निकल जाएगा, ठीक है, नोडल प्लेन से निकल जाएगा, कोई बॉन्ड नहीं बनेगा। फिर जैसे अपन एक और एग्जांपल लेते हैं, ये देखो क्लियर होना ज़रूरी है, अगर नहीं हो रहा आप मुझे बताना, मैं और कोशिश करूँगा, लेकिन होना चाहिए ये चीज़ क्लियर। अच्छा, तो अब मैंने बोला है वाई एक्सिस हम लोग लेते हैं बहुत प्यार से, और एक हमने एस लिया और एक हमने पी जेड ले लिया, एक हमने पी जेड ले लिया, ठीक है। हमने वाई एक्सिस ली है, एक एस ऑर्बिटल है, ठीक है, एस ऑर्बिटल को कहीं से भी जोड़ो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और एक पी हमने जेड लिया है। तो मेरी बात सुनना ध्यान से, इंटरन्यूक्लियर एक्सिस हमारी क्या है, वाई, तो क्या यहाँ पे बॉन्ड बनेगा? अरे तुम लोग सोचो तो थोड़ा सा यार, क्या, क्योंकि पी कहाँ पे है, जेड एक्सिस में है ना, ये पी का एक्स देखते जाओ, ये पी का एक्स, ये पी का वाई, ये पी का जेड। अब इसमें समझ में आना होगा कि नहीं, ऐसे समझो, ये पी का एक्स, ये पी का वाई, और ये वाला पी का जेड, ये वाला पी का जेड, तो क्या कोई बॉन्ड बनेगा? नहीं बनेगा। कहाँ से निकल जाएगा? नोडल प्लेन से निकल जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन जो हैं VBT में पूछे जाते हैं और अभी तक यही पूछे गए हैं। और अगर कोई नया क्वेश्चन होता मैं आपको पूरा बताता, उसकी कोई बात नहीं है, बेफिक्र रहो। और अगर कंक्लूजन की मैं बात करूं तो बस यही रख, याद रखना, पी पाई डी पाई ओवरलैपिंग कैसे होती है और किस तरीके से जैसे कि नाइट्रोजन एन टू होता है और उसके नीचे जो पाटेकर साहब आते हैं फॉस्फोरस, वो पी फोर होता है। तो बस बॉन्डिंग, बॉन्डिंग इफेक्टिव होना चाहिए, बस यही है पूरा VBT का सार था। इसके कुछ ड्रॉबैक थे जो हमने एमओटी में देखे थे। और बस पढ़ाई करते रहो, ऑल द वेरी बेस्ट, कुछ करके दिखाओ और कुछ बन के दिखाओ।